अपने मन पर काबू कैसे पाए। एक बार एक व्यक्ति अपने काम से लौटकर घर आया और साथ में पनीर लाया और अपनी पत्नी से कहा कि आज मेरे लिए बढ़िया सी पनीर की सब्ज़ी बनाओ, क्योंकि मैंने आज बहुत काम किया है और मुझे बहुत ज़्यादा भूख लग रही है और मुझे कुछ बहुत अच्छा खाना है। उसकी पत्नी कमरे से बाहर आई और पनीर लिया और कहा कि बिल्कुल आप हाथ पैर धोकर तैयार हो जाइए और मैं आपके लिए बहुत ही स्वादिष्ट खाना बनाती हूँ। वो व्यक्ति फ्रेश हो गया और टीवी देखने लगा और इंतज़ार करने लगा सब्जी के बनने का, ताकि वो उसे खा सके। किचन से बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी। वो व्यक्ति बस सोच रहा था कि जल्दी से खाना बन जाए ताकि मैं अपनी भूख को मिटा सकूँ। लगभग एक घंटे के बाद खाना बनकर तैयार हो गया। स्वादिष्ट सा भोजन अब खाने खाना खाना लगने ही वाला था कि उस व्यक्ति ने अपने पत्नी से पूछा कि खाने में नींबू है क्या नहीं, क्योंकि मुझे पनीर की सब्जी में नींबू डालकर खाना है। लेकिन पत्नी ने कहा कि नींबू तो ख़त्म हो गया है, आपसे कहा था लेकिन आप भूल गए। व्यक्ति ने अपनी पत्नी से कहा कि रुको रुको, अभी खाना मत लगाओ, क्योंकि नींबू के बिना खाने में बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा, तो मैं अभी गया और अभी नींबू लेकर आया। वो व्यक्ति वापस से कपड़े पहनकर तैयार हो गया और नींबू की पास वाली दुकान पर गया। जब वहाँ पर दिखा तो नींबू नहीं थी। उसका दिमाग क्रोध से भर गया। उसने सोचा कि यार उसके पास नींबू नहीं है, चलो थोड़ी देर आगे वाली दुकान पर जाता हूँ, शायद वहाँ नींबू मिल जाए। वो थोड़ा और आगे गया लेकिन वहाँ पर भी नींबू नहीं मिले। अब उसने सोचा दूर की सब्जी मंडी चला जाता हूँ, वहाँ से नींबू लेकर आऊँगा, क्योंकि नींबू के बिना सब्जी में मज़ा नहीं आएगा। करीब आधे घंटे के बाद वो वो सब्जी मंडी में पहुँचा। वहाँ पर उसने नींबू मिल मिल गया और वो बहुत खुश हुआ कि चलो नींबू मिल गया और अब मैं घर में जाऊँगा और सब्जी में नींबू डालकर अच्छे से सब्जी खाऊँगा। अब वो खुशी खुशी नींबू लेकर घर आया और अपनी पत्नी से कहा कि जल्दी से सब्जी गरम कर दो, रोटी गरम कर दो और नींबू काट के काट, ताकि मैं अच्छे से खाना खा सकूँ। अब वो थाली लगा थाली लगाई लगाई गई, सब्जी परोसी गई और नींबू रखी गई। उसकी पत्नी सामने ही बैठी थी। वो व्यक्ति थोड़ी देर के लिए कुछ सोच में पड़ गया। उसके बाद उसने नींबू की प्लेट उठाई और दरवाजे से बाहर की ओर फेंक दी और जोर जोर से चिल्लाने लगा, मैं जीत गया, मैं जीत गया। पत्नी पूछी, आप किस चीज़ में जीत गए, क्या हुआ क्या? अब व्यक्ति खुशी खुशी बैठ गया और अपनी पत्नी से कहा, आप भी बैठो, इत्मीनान से रखो, बताता हूँ कि आ, क्या हुआ। आज सुबह ही से ही मेरी जीत मुझे अपने बस में करने की कोशिश कर रही थी। जब मैंने बहुत काम कर लिया तब मुझे बहुत तेज़ भूख लगी। जब मैं घर पर आया तो तुमने बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनाई, उसकी खुशबू मेरी नाक में गई, फिर मेरी जीभ ने कहा कि इससे अब नींबू चाहिए। मैं पास वाली दुकान पर गया, लेकिन वहाँ नींबू नहीं मिली। थोड़ी और दूर गया, वहाँ पर भी नींबू नहीं मिले। तो मुझे मुझे उसने और दूर लेकर गई। उस, मैं उसके वश में आ गया और जैसे ही वो कहती रही वैसे ही मैं करता गया। अब मैं वैसा ही करता गया जैसा वो मुझे करवाती गई, लेकिन अंत में मैंने विजय प्राप्त कर ली। मैंने उसे ठुकरा कर बाहर फेंक दिया और कह दिया कि तुम्हारा मुझ पर कंट्रोल नहीं है, बल्कि मेरा तुम पर कंट्रोल है, और मैं जीत गया। यदि आपने आपने अपनी इंद्रियों पर विजय प्राप्त नहीं किया तो आप भी नींबू की खोज में सिर्फ भट भटकते ही रह जाओगे और हमेशा परेशान रहोगे। इसलिए अपनी इंद्रियों पर काबू पाइए और अपने जीवन को खुशी खुशी बिताइए। यदि आपको ये कहानी पसंद आई तो कहानी को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.